Audio Jungle. Audio Jungle.
Hero MotoCorp ने शिक्षक दिवस पर शिक्षकों को दी विशेष छूट। यूनिवर्सल मोटर्स देवगांव के उप प्रबंधक मनीष यादव ने दी जानकारी। शिक्षकों का सम्मान करते हुए हीरो मोटोकॉर्प ने शिक्षक दिवस के अवसर पर शिक्षकों के लिए भारी छूट की घोषणा की है। इस अवसर पर एच एफ डीलक्स मॉडल पर दो हजार रुपये, पैशन प्रो सुपर स्प्लेंडर और ग्लैमर पर तीन हजार रुपये, स्कूटर एक्सट्रीम और एक्स प्लस पर चार हजार रुपये की छूट प्रदान किए जाने की यूनिवर्सल मोटर्स देवगांव के उप प्रबंधक मनीष कुमार यादव ने जानकारी देते हुए बताया कि गुरु दक्षिणा कार्यक्रम के तहत उपरोक्त स्कीम चलाई गई है, जो एक सितंबर से पंद्रह सितंबर तक चलाई जाएगी। इस मौके पर हीरो मोटोकॉर्प के स्थानीय डीलर यूनिवर्सल मोटर्स की ओर से नव ज्योति इंटर कॉलेज चेवार में एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया, जिसमें शिक्षकों को उपरोक्त जानकारी प्रदान करते हुए यूनिवर्सल मोटर्स देवगांव के उप प्रबंधक मनीष कुमार यादव ने बताया कि हम शिक्षकों का सम्मान करते हैं और करते रहेंगे। उन्होंने कहा, हमारी कंपनी ने शिक्षकों के सम्मान में भारी छूट प्रदान की है, जिसका शिक्षक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस मौके पर स्कूल के प्रबंधक सभाजीत यादव, प्रिंसिपल कमल यादव, अध्यापक हीरा यादव, मुकेश यादव, अनंता यादव, सुनीता पांडे, साधना सिंह, कमलाकांत जायसवाल इत्यादि मौजूद रहे। कार्यक्रम का संचालन शिव मंगल गुप्ता ने किया।
संभव है। तो इस उपलक्ष्य में हमारी कंपनी ने ऑफ़र किया है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि एच एफ़ डिलक्स के मॉडल पे दो हज़ार रुपये की छूट, पैशन प्रो, सुपर स्प्लेंडर और ग्लैमर पर तीन हज़ार की छूट और चार हज़ार रुपये की छूट है स्कूटर एक्सट्रीम और स्पर्श जैसे सीरीज़ पर। तो ये जो ये जो छूट अभी शिक्षक दिवस के अवसर पर आई है और ये पंद्रह सितंबर तक रहेगी। तो आप लोग अगर जो भी अगर इससे इच्छुक हैं हमारे शिक्षकगण तो इसका बेनिफिट ले सकते हैं। इसमें फाइनेंस और कैश दोनों की व्यवस्था हमारे पास अवेलेबल है।
लालगंज में जल जीवन मिशन हर घर जल योजना के दूसरे चरण का जागरूकता कार्यक्रम किया गया आयोजित। लालगंज विकासखंड सभागार में जल जीवन मिशन हर घर जल योजना के तहत जागरूकता कार्यक्रम के दूसरे चरण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। विकासखंड सभागार में आयोजित इस कार्यक्रम में पानी के बचाव, जल ही जीवन है, पानी को स्वच्छ और गुणवत्ता युक्त रखने के लिए समस्त गाँव से स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के दूसरे बैच को प्रशिक्षित किया गया। विदित हो कि पूर्व में भी एक प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया गया था, जिसमें लोगों को जल के संरक्षण और इसके सदुपयोग के प्रति जागरूक करते हुए विभिन्न प्रकार की जानकारी प्रदान की गई थी। आज सोमवार को प्रशिक्षक दीपू सिंह द्वारा दूसरे चरण में उपस्थित लोगों को पीने के पानी का रख रखाव, घर और गाँव में बने सार्वजनिक शौचालय का प्रयोग लगातार करने, खुले में शौच न करने के लिए प्रेरित किया गया। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि पानी की ग्यारह प्रकार से जाँच होती है।
उन्होंने पानी की जांच में क्लोराइड, हार्डनेस, आयरन आदि सहित 11 प्रकार की जांच के संबंध में अवगत कराया। इस मौके पर सावित्री मौर्य, अनीता, रेखा, संगीता, सुनीता, रेनू, निशा, नीतू, ममता, सोनम इत्यादि सहित सैकड़ों महिलाएं उपस्थित रहीं। सभी को जल ही जीवन है तथा अनावश्यक जल खर्च न करने के संबंध में जागरूक करने हेतु ग्राम पंचायत के ग्रामीणों और स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को आमंत्रित करके उन्हें प्रशिक्षित किए जाने का आह्वान किया गया। इस मौके पर प्रशिक्षक दीपू सिंह, प्रहलाद दुबे, राजमणि, मंजीत सहित अन्य ग्रामीण और स्वयं सहायता समूह की महिलाएं मौजूद रहीं। M M English public school Banarpur में धूमधाम से मनाया गया शिक्षक दिवस, मदर टेरेसा को अर्पित की गई श्रद्धांजलि। M M English public school Banarpur में आज शिक्षक दिवस के अवसर पर भारत के द्वितीय राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती धूमधाम से मनाई गई। इस मौके पर बच्चों द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया और मिशनरी ऑफ चैरिटी के द्वारा अपना पूरा जीवन बीमार और गरीबों की सेवा में समर्पित करने वाली मदर टेरेसा का स्मरण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। आपको बता दें, मदर टेरेसा का आज ही के दिन सन उन्नीस सौ सत्तानवे में कोलकाता में स्वर्गवास हो गया था। विद्यालय के सह प्रबंधक फैजान अहमद और प्रधानाचार्य राजेश सिंह ने शिक्षक शिक्षिकाओं को उनके अथक परिश्रम के लिए धन्यवाद ज्ञापित किया और उन्हें और मेहनत और लगन से बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रोत्साहित किया गया। इस मौके पर बच्चों के उत्साहवर्धन के लिए सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें कक्षा पाँच से दस तक के बच्चों ने प्रतिभाग किया। प्रतियोगिता में डेमोक्रेटिक हाउस की टीम विजेता रही। सह प्रबंधक फैजान अहमद ने विजेता टीम के कप्तान को पुरस्कार प्रदान किया। तत्पश्चात बच्चों में टॉफी आदि का वितरण किया गया, जबकि विद्यालय प्रबंधक द्वारा शिक्षकों के लिए भोज का आयोजन किया गया। विद्यालय के चेयरमैन अबुल्लैस खान ने सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई प्रदान की। उन्होंने कहा कि बच्चों के भविष्य और देश निर्माण में शिक्षकों की भूमिका अतुलनीय है, इसे भुलाया नहीं जा सकता। इस मौके पर विद्यालय के उप प्रधानाचार्य मिर्जा आसिफ बेग, कोऑर्डिनेटर पंकज सिंह, अंग्रेजी विभाग के head of department Sunil Kumar, विज्ञान विभाग के head of department Abu Bakar, Yogendra Yadav, Ravi Kumar, Hafiz Shafiur Rahman, Shailendra Kumar Singh, Noorsaba Bano, Tabassum Bano, Anita Singh, Shakila Ansari, Gulshaman Arif, Zeba Firdaus, Sheeza Bano, Anita Saroj, Preeti Maurya आदि उपस्थित रहीं। उत्कृष्ट शैक्षणिक कार्य करने के लिए देवगांव प्राथमिक विद्यालय प्रथम के प्रमोद यादव और इस्माइलपुर बराहती के आशीष कुमार श्रीवास्तव किए गए सम्मानित।
आज सोमवार को जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान Azamgarh द्वारा शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में Azamgarh जनपद के 23 ब्लॉकों में उत्कृष्ट काम कर रहे 46 शिक्षकों को उप शिक्षा निदेशक बेसिक प्राचार्य डाइट अमरनाथ राय द्वारा प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इसी क्रम में शिक्षा क्षेत्र लालगंज से प्राथमिक विद्यालय देवगांव प्रथम के शिक्षक प्रमोद यादव और प्राथमिक विद्यालय इस्माइलपुर बराहती के आशीष कुमार श्रीवास्तव को उत्कृष्ट शैक्षणिक कार्य करने के लिए उप शिक्षा निदेशक और प्राचार्य डाइट अमरनाथ राय द्वारा आज प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। ठाकुर वासुदेव इंटर कॉलेज शेखपुर बछौली में धूमधाम से मनाया गया शिक्षक दिवस। शेखपुर बछौली ग्राम सभा में स्थित ठाकुर वासुदेव सिंह इंटर कॉलेज में आज शिक्षक दिवस काफ़ी धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जीवन परिचय कराते हुए प्रिंसिपल राजेश कुमार सिंह ने कहा, वह भारत की महान विभूति थे। यही वजह रही है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत उन्हें प्रथम उपराष्ट्रपति, तदुपरांत राष्ट्र का दूसरा राष्ट्रपति बनाया गया। उनकी सादगी की लोग आज भी मिसाल देते हैं। उन्होंने कहा कि शिक्षक बच्चों में निखार पैदा करता है और बच्चों को उस स्थान पर पहुंचाने की क्षमता रखता है जो वो सोच भी नहीं सकते। उन्होंने कहा, जो शिक्षकों का सम्मान नहीं करते वो आगे नहीं बढ़ सकते। समारोह में प्राचार्य राजेश सिंह, उप प्रधानाध्यापक हरिशंकर सिंह, समन्वयक अंकुर मिश्रा, विवेक सिंह, अनिल कुमार, ज्ञानेश्वर सिंह, कुसुम, शौर्य प्रताप सिंह, प्रतीक विश्वकर्मा, ऋतिक, शिवानी, प्रियांशी, अंकिता, काजल, आयुष, अदिति, विजेता आदि के साथ स्कूल के छात्र छात्राएं मौजूद रहे।
मैं Rajesh Singh, principal Thakur Vasudev Singh inter college, Nihorganj, Azamgarh. आज विद्यालय में छात्रों के द्वारा शिक्षक दिवस भव्य रूप से मनाया गया। शिक्षक दिवस प्रतिवर्ष पाँच सितंबर को भारत के द्वितीय राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो भारत के द्वितीय उपराष्ट्रपति के साथ साथ एक महान शिक्षक एवं आदर्श शिक्षक के रूप में भी जाने जाते हैं। वैसे तो गुरु शिष्य की परंपरा भारत में प्राचीन काल से चली आ रही है, जहाँ पे गुरु और शिष्यों के बीच एक आदर्श संबंध कायम रहता है और हर साल जो विद्यालयों पे शिक्षक दिवस आयोजित किया जाता है, इसका मूलभूत उद्देश्य ये होता है कि छात्रों के बीच अपने शिक्षकों के प्रति एक आदर एवं सम्मान की भावना हो और वे सदैव अपने गुरुजनों का सम्मान करें, उनके द्वारा सिखाए हुए, उनके द्वारा प्रेरणा दिए गए कार्यों पर अनुपालन करें। इसलिए हम प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस मनाते हैं और हम शिक्षक दिवस पर सभी को अपनी शुभकामनाएँ एवं बधाई देते हैं।
तरफकाजी ग्राम प्रधान डॉक्टर संजय चौहान ने कहा, क्षेत्र को घोषित किया जाए सूखाग्रस्त। लालगंज क्षेत्र में अपेक्षाकृत बारिश न होने के परिणाम स्वरूप धान की फसलों पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। किसान पूरी तरह चिंतित हैं कि खुद क्या खाएंगे और पशुओं को क्या खिलाया जाएगा। इसी क्रम में अब लोग ये मांग उठाने लगे हैं कि क्षेत्र को सूखाग्रस्त घोषित कर दिया जाए ताकि लोगों को कुछ राहत प्राप्त हो सके और सरकार कुछ अनुदान दे जिससे कि लोग खुद भी खा सकें और अपने पशुओं को भी खिला सकें। तरफकाजी ग्राम सभा के प्रधान डॉक्टर संजय चौहान कहते हैं कि अगर धान की फसल नहीं हुई तो पशुओं को क्या खिलाया जाएगा। उन्होंने मांग की कि क्षेत्र को सूखाग्रस्त घोषित किया जाए और सरकार अनुदान दे ताकि लोग पशुओं को आवारा न छोड़ें। उन्होंने मांग की है कि अब क्षेत्र को सूखाग्रसित घोषित कर दिया जाए ताकि किसानों को कुछ राहत प्राप्त हो सके। धान के खेत की वर्तमान स्थिति को आप देख सकते हैं, खेत में पूरी तरह दरार फटी हुई है और इसे देखकर खेत में फटी दरार की तरह काश्तकारों का सीना भी फटता जा रहा है। लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि वो क्या करें। ग्राम प्रधान के साथ अन्य अनेक लोगों ने भी कहा कि अब क्षेत्र को सूखाग्रस्त घोषित कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि 20 जून से होने वाली बारिश आज 5 सितंबर होने के बाद भी उतनी नहीं हुई जितनी धान के खेत को ज़रूरत है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर संजय चौहान, ग्राम प्रधान तरफकाजी आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जान रहे हैं कि मेरी ग्राम सभा में हमारे ग्राम के सभी लोग हैं, चाहे वो अकबरपुर तरफकाजी के हों चाहे तरफकाजी के हों। जैसा कि आप जान रहे हैं कि हमारे तरफकाजी ग्राम सभा में कि इस समय सूखा पड़ा हुआ है, ना नहरों में पानी है। गवर्नमेंट से हम जो अपेक्षा कर रहे हैं, गवर्नमेंट उस हिसाब से हमको पानी नहीं दे रही है। तो हम चाह रहे हैं कि हमारी आवाज़ एसडीएम साहब आगे तक पहुंचाएं कि हमारे लालगंज ब्लॉक से जो तरफकाजी ग्राम सभा है या लालगंज ब्लॉक है, उसको सूखा ग्रसित सूखा ग्रसित घोषित करें, जिससे हम जो किसान लोग हैं उसको कुछ अनुदान मिले, जिससे हमको लाभ मिले, जिससे हमारी ग्राम सभा का जो हमको नुकसान हो रहा है, जिसको हम मुंगारी काटेंगे, जो हमारे जो हमारे पशु हैं उनको हम आवारा ना छोड़ें, उसको बांध के रखें, क्योंकि उनको चारा चाहिए। जब चारा चाहिए तो हमारी फसल होना ज़रूरी है। जब फसल नहीं होगी, धान नहीं होगा तो उसको पुआल कहाँ से खिलाएंगे। तो हम चाह रहे हैं कि सरकार से अपेक्षा रख रहे हैं कि जो हमारी ग्राम सभा है और जो लालगंज ब्लॉक है उसको एसडीएम साहब हमारी तरफ से लालगंज ब्लॉक को अगर सूखा ग्रसित कर देते हैं तो हमारे किसानों को जो अनुदान मिलेगा उससे हमको कुछ राहत महसूस होगी। धन्यवाद।